आप android फ़ोन से iPhone के ऊपर स्विच कर रहे हैं या iPhone से android के ऊपर, सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है जब आप अपनी चैट, WhatsApp चैट्स को ट्रांसफ़र करते हैं। या तो आप उस प्रॉब्लम को फेस कर चुके हैं, नहीं की है तो आप करेंगे। हालांकि दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम में चैट को ट्रांसफ़र करने के लिए अब ऑप्शंस आ चुके हैं, परंतु अगर आप उससे चैट ट्रांसफ़र करते हैं तो आमतौर से फेल ही होती हैं। और दूसरी जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है कि आप सिर्फ एक बार ही चैट को ट्रांसफर करेंगे या फोन आपको रीसेट करना पड़ेगा। परंतु आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप अपनी WhatsApp चैट को ट्रांसफर कर पाएंगे, और वो भी हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल रेट के साथ। वो कैसे? WhatsApp चैट को ट्रांसफर करने के लिए दोनों ही मेथड, फ्री और पेड के मैं पहले भी वीडियोज बना चुका हूं, परंतु बहुत सारे कमेंट्स मुझे मिल रहे थे कि अब ये मेथड्स काम नहीं कर रहे। तो आज मैं आपके साथ एक ऐसा मेथड डिस्कस करूंगा जो कि हंड्रेड परसेंट काम कर रहा है, और उसके लिए आपको फ़ोन को दोबारा से रीसेट करने की जरूरत नहीं है, ना ही android फ़ोन को, ना ही आपके iPhone को, और दूसरा किसी भी वर्जन को। आप iPhone का भी कोई भी वर्जन ले सकते हैं या android का कोई भी वर्जन ले सकते हैं। दोनों के बीच में चाहे आप WhatsApp chat, normal WhatsApp chat हो आपकी या बिजनेस WhatsApp चैट हो, ईजिली ट्रांसफर कर पाएंगे। परंतु एक बड़ा सवाल कि इतना सक्सेसफुल मेथड है तो टाइम भी ज़्यादा लगता होगा, बस पाँच दस मिनट में सब हो जाए। कौन सा सॉफ्टवेयर और कैसे ट्रांसफर होगा? बट आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं क्लियर करूं कि ये फ्री सॉफ्टवेयर नहीं है, परंतु आप इसको ट्राई कर सकते हैं क्योंकि फ्री ट्रायल यहाँ पे भी मिलता है। पहले एक बार देख लेते हैं कि क्या सॉफ्टवेयर है और क्या ये यूजफुल आपके लिए हो सकता है। वेल, तो ये है Tenorshare iCareFone transfer software. इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं, फ्री डाउनलोड कर सकते हैं या बाय करना चाहें, बट मैं पहले आपको रेकमेंड करूंगा कि फ्री डाउनलोड कीजिए। हमें यहाँ पे सिंपल इंस्टॉल आई इंस्टॉल के ऊपर क्लिक करना है और ये कुछ टाइम लेगा क्योंकि डिपेंडिंग अपॉन इंटरनेट से डायरेक्ट डाउनलोड करता है और जल्द ही आपके सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर देगा। And start. Different different options दिखा रहे हैं, आप कौन सी चीज़ ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, WhatsApp, WhatsApp business, GB WhatsApp, Kik या वाइबर, जो भी चैट आप इनमें से किसी भी वर्जन के लिए कर सकते हैं। अब आपको आपके iPhone और android फ़ोन दोनों को आपको आपके पीसी के साथ कनेक्ट करना है। उसके लिए मैं केबल का यूज़ करूंगा। सक्सेसफुल ट्रांसफ़र के लिए आपको कुछ सेटिंग्स आपके android और iPhone दोनों के अंदर ही करनी पड़ेंगी। android के अंदर आपको डेवलपर ऑप्शंस को ऑन करना है और आपके iPhone के अंदर आपको फाइंड माई डिवाइस को ऑफ करना है। जब आपकी चैट्स ट्रांसफर हो जाएं तो उसको दोबारा से ऑन कर सकते हैं। android के अंदर डेवलपर ऑप्शंस को ऑन करने के लिए आपको सेटिंग्स के अंदर जाना है और सेटिंग्स के अंदर सबसे नीचे ऑप्शन आपको मिलता है अबाउट फोन का। क्योंकि मैं पहले से ऑन कर चुका हूं इसलिए डेवलपर ऑप्शंस ऑन है। आप करना चाहें तो अबाउट फोन के अंदर जाएं और अबाउट फोन के अंदर आपको ऑप्शन मिलता है सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन का। यहाँ पे बिल्ड नंबर आता है और बिल्ड नंबर के ऊपर जब आप सात बार टैप करेंगे तो आपका डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। अब डेवलपर ऑप्शंस के अंदर जाके आपको यूएसबी डिबगिंग को ऑन कर देना है और iPhone के अंदर फाइंड माई डिवाइस को ऑफ करने के लिए सेटिंग्स के अंदर जाएं, आपके नाम के ऊपर क्लिक करें और उसके बाद फाइंड माई डिवाइस जो ऑप्शन नीचे आया है इसके ऊपर क्लिक कर दें और यहाँ पे फाइंड माई iPhone ऑन है इसको ऑफ कर दें। तो इस तरीके से फाइंड माई डिवाइस यहाँ पे ऑफ हो जाएगा। iPhone के अंदर जब आप फाइंड माई डिवाइस को ऑफ करेंगे तो ये आपका पासवर्ड पूछेगा, पासवर्ड यहाँ पे डाल दें।
And now it is set to off. अब नेक्स्ट सेटिंग करनी है आपको अपने android फ़ोन के अंदर। यहाँ पे कोशिश कीजिए कि ट्रांसफ़र करने से पहले आप अपना एक बैकअप बना लें, जो भी WhatsApp चैट आप ट्रांसफ़र कर रहे हैं। मैं यहाँ पे मेरे बिजनेस WhatsApp को ट्रांसफ़र कर रहा हूँ, तो बिजनेस WhatsApp का जो जितनी भी चैट होंगी मैं यहाँ पे उसका सेटिंग्स के अंदर जाके और चैट्स के अंदर जाऊँगा और चैट्स के अंदर जाके यहाँ पे मैं अपना एक लेटेस्ट जो भी बैकअप होगा वो मैं क्रिएट कर लूँगा। नहीं, सबसे नीचे ऑप्शन मिलता है चैट बैकअप का और यहाँ पे मैं ऑप्शन कर दूंगा बैकअप। तो इस तरीके से चैट बैकअप होंगी और लेटेस्ट चैट जो है वो मैं ट्रांसफर कर पाऊंगा। अब जितनी भी चैट्स थी वो सारी की सारी बैकअप हो चुकी हैं। दूसरा एक और सेटिंग आपको WhatsApp के अंदर ही करनी है, टू स्टेप वेरिफिकेशन का जो ऑप्शन होता है उसे ऑफ कर देना है। इसके लिए आप आपके WhatsApp अकाउंट के अंदर जाएं और यहाँ पे टू स्टेप वेरिफिकेशन का ऑप्शन आप दिखाई देगा, इसको आप टर्न ऑफ कर दें। मैंने यहाँ पे पहले से टर्न ऑफ कर रखा है इसलिए टर्न ऑन का ऑप्शन आ रहा है, आपको भी ऑफ करना है। और उसके साथ साथ WhatsApp को या बिजनेस WhatsApp जो भी आप ट्रांसफर कर रहे हैं iPhone के अंदर पहले से इंस्टॉल कर लें। लॉगिन और बाकी काम बाद में करेंगे। अब आपको नेक्स्ट स्टेप में आपके android फ़ोन और iPhone दोनों को पीसी के साथ कनेक्ट कर देना है। WhatsApp बिजनेस के ऊपर क्लिक करेंगे क्योंकि मैं WhatsApp बिजनेस WhatsApp को मैं ट्रांसफर करने वाला हूं। अब देखिए इसने android और iPhone दोनों को डिटेक्ट कर लिया है। मैं अपने android फ़ोन से, जो कि सैमसंग का android फ़ोन है, उससे सारी की सारी चैट को ट्रांसफर करूंगा अपने इस iPhone के अंदर। तो मैं यहां पे ऑप्शन दबाता हूं ट्रांसफर का और ये पूछता है कि आप जहां पे भी ट्रांसफर करेंगे तो पहले वाला जितना भी डाटा है वो इरेज हो जाएगा, क्योंकि हम यहाँ पे पहली बार ही ट्रांसफर कर रहे हैं तो कोई इशू नहीं है। मैं डायरेक्ट क्लिक करूंगा कंटिन्यू के ऊपर एंड ट्रांसफर। तो यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करें, ट्रांसफर डायरेक्टली। देखिए यहाँ पे ये 64 डिजिट सिक्योरिटी की के बारे में पूछ रहा है। अगर आपने पहले से इनक्रिप्ट कर रखा है डाटा तो आपको 64 डिजिट की जो की है वो वहां से कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करनी पड़ेगी। अगर आपने नहीं कर रखा या ऑफ कर रखा है तो फिर कोई इश्यू नहीं है। तो मैं यहाँ पे, क्योंकि मैंने पहले से वहां पे कोई एनक्रिप्शन ऑन नहीं कर रखा, तो मैं यहाँ पे ट्रांसफर डायरेक्टली के ऊपर क्लिक करूंगा। एंड देखिए 179 मैसेजेस हैं या जो भी मैसेज हैं वो सारे के सारे इसने कर लिए हैं यहाँ पे। अभी मुझे क्या करना है कि यहाँ पे जो भी मेरा WhatsApp नंबर है उसको डालना है यहाँ पे एंड उसके बाद यहाँ पे वेरीफाई के ऊपर क्लिक कर दें, कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करें। अभी यहाँ पे इसने पूछा कि टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन तो नहीं है, वो पहले से ही हम ऑफ कर चुके हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करें एंड ये एक सिक्स डिजिट का कोड आपके मोबाइल फोन के ऊपर भेजेगा। यहाँ पे जो मैसेज आया था तो वो मैसेज यहाँ पे डाल देना है एंड उसके बाद verify. We have to wait for some time जब तक कि वेरिफिकेशन पूरा नहीं हो जाता। वेरिफिकेशन हो गया है तो यहाँ पे जो भी चीज़ें आप करना चाहें, आप मैसेज, इमेजेस, स्टिकर्स, जो भी चीज़ें हैं आप करना चाहते हैं ट्रांसफर, वो सिलेक्ट कर लें। इनमें से कोई भी आप नहीं चाहते, जैसे वीडियोस नहीं चाहते तो उसको छोड़ सकते हैं, या सारा डाटा चाहते हैं तो सबको ऑल के ऊपर क्लिक करें और कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर दें।
अब ये क्या कर रहा है, गैदरिंग डाटा जो भी है वो। अब ये स्टेप इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आपको आपके iPhone के अंदर लॉगिन करना है उसी नंबर से जो आपका पहले android के अंदर था। क्यों ये क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि अगर आप लॉगिन करेंगे तो जो नोटिफिकेशन है वो जाएगा आपके पुराने android के ऊपर, पुराना जो WhatsApp है उसके ऊपर, तब ही आप कर पाएंगे। अब मुझे WhatsApp के अंदर जाना है, एग्री एंड कंटिन्यू करना है एंड यहाँ पे मुझे वही नंबर डालना है जो मेरा पहले से था।
अब देखिए इसके अंदर जो पहले वाले के अंदर कोड आया है वो कोड आपको इसके अंदर एंटर करना है, seven six seven eight two four six two four, sorry six two four. और जैसे ही कोड हम एंटर करेंगे ये उसको वेरीफाई करेगा and no backup found, skip restore. हम यहाँ से रिस्टोर स्किप कर सकते हैं और यहाँ पे मैंने स्किप कर दिया उस स्टेप को, स्किप transfer, अ, रिस्टोर का। एंड, uh, अब यहाँ पे मैं अपना मेन WhatsApp के अंदर आ चुका हूँ, चैट्स। अभी देखिए ये कोई भी चैट यहाँ पे शो नहीं कर रहा है क्योंकि यहाँ पे मैंने अभी ट्रांसफ़र की ही नहीं है। अब आपको पीसी के अंदर नेक्स्ट स्टेप करना है।
लॉग्ड इन एंड देखिए ये ऑप्शन आपके सामने आएगा, रिस्टोर इज इन प्रोग्रेस। आपका फ़ोन स्विच ऑफ होगा। देखिए ये स्विच ऑफ हो चुका है, अभी ये रिस्टोर होगा एंड नाउ सक्सेसफुली।
और अब आप देख सकते हैं सारी चैट यहाँ पे ट्रांसफ़र हो चुकी हैं, इवन विद फ़ोटोज़ यहाँ पे सारी की सारी चैट ट्रांसफ़र होके मेरे पास आ चुकी हैं।
अब यहाँ से आप दोनों केबल्स हटा सकते हैं और अपने फ़ोन को इंडिपेंडेंटली यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने android फ़ोन से iPhone के अंदर WhatsApp chat को सक्सेसफुली ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इस सॉफ्टवेयर की एक और ख़ास फीचर है कि ये आपके फ़ोन का बैकअप पीसी के अंदर भी रख सकता है। उसका फ़ायदा ये होगा कि अगर बाई चांस किसी भी तरीके से आप ये फ़ोन में से पूरा इरेज कर देते हो, Factory Reset कर देते हो और फिर आपको ज़रूरत पड़ जाए रिस्टोर करने की, तो आपका डाटा सुरक्षित है आपके, अ, पीसी के अंदर। वहाँ से आप जब भी चाहें इस iPhone के ऊपर ट्रांसफ़र कर सकते हैं, या वापस आप चाहते हैं कि अपने android फ़ोन के अंदर, तो उस डाटा को यूज़ किया जा सकता है। परंतु फिर भी आपका सवाल हो सकता है कि ये फ्री मेथड नहीं है। तो एक चीज़ देखिए मैं क्लियर करूं कि बहुत इंपॉर्टेंट होती है चैट्स। मैंने देखा है बहुत सारे लोग WhatsApp chat transfer नहीं कर पाते, अपना बैकअप खराब कर लेते हैं, पुरानी चैट्स खराब कर लेते हैं, बाद में उनको महसूस होता है कि उन्होंने गलत किया। आप एक सत्तर अस्सी हज़ार रुपये का, एक डेढ़ लाख रुपए का फ़ोन खरीद रहे हैं और वहाँ पे आपको हज़ार पंद्रह सौ रुपये में अगर आप अपने WhatsApp chat को ट्रांसफ़र कर पाएँ एक दूसरे में, आई थिंक मैं वहाँ पे वर्थ समझता हूँ कि ये पेमेंट आपको कर लेनी चाहिए। एक फ़ोन के केस भी आप खरीदते हैं, ग्लास खरीदते हैं, तो इसको भी आप एज एन एक्सेसरी समझ के एक परचेज कर सकते हैं, सो that कि आपकी चैट ट्रांसफ़र हो जाए। जैसे मैंने पहले बताया था, फ्री मेथड्स के अंदर आप ट्रांसफ़र तो कर लेंगे बट सक्सेसफुल नहीं होगा। दूसरा, आपको फ़ोन रीसेट करना पड़ता है, तो यहाँ पे वो भी प्रॉब्लम नहीं है। मुझे यहाँ पे फ़ोन रीसेट नहीं करना पड़ा, मैं पहले भी अपने इस फ़ोन के अंदर WhatsApp यूज़ कर रहा हूँ और अब WhatsApp बिजनेस भी मैं यूज़ कर पा रहा हूँ। सारे फोटोज़, वीडियोज़, सारी सेटिंग्स, सारी चीज़ें अब इसके अंदर आ चुकी हैं।
So that's why I am saying it's a good method. Price कितना पे करना पड़ेगा तो समय समय पर वो चेंज होता रहता है। मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा, वहां पे क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं। कई बार ऑफर भी होते हैं तो वहां से आप जरूर चेक कर लें। तो I think अगर आप थोड़ा सा खर्च करके अपनी चैट्स को सेव कर पाते हैं या ट्रांसफ़र कर पाते हैं सक्सेसफुली तो it's a good day. आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखिए, और आपका कोई भी क्वेश्चन या सुझाव हो वो भी कमेंट सेक्शन के अंदर लिखना ना भूलें। So this was all about for the day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.